हेलो फ्रेंड्स, आपके लिए बहुत अच्छी न्यूज़ है। जो लोग asat का एग्ज़ाम का इंतज़ार कर रहे थे उनके लिए मैं बता दूँ, asat एग्जामिनेशन का रजिस्ट्रेशन शुरू हो गया है। ठीक है, allen की वेबसाइट पे आ रहा है। और अब किन किन पर्टिकुलर सेंटर के लिए वो तो मैं नहीं बता सकता, लेकिन जितना मैंने देखा उतना मैं आपको बता देता हूँ। आपको सबसे पहले क्या करना है कि आप allen dot A C dot in पर जाइए। ठीक है, इस वेबसाइट पे जैसे ही आप जाएंगे इस तरह से वेबसाइट खुल जाएगी। और मेरा सजेशन ये रहेगा कि आप लोग ऐसे जाइए, सेलेक्ट सेंटर, यहाँ पे देखिए सेलेक्ट सेंटर का ऑप्शन आ रहा है, इस पर क्लिक करेंगे तो इनमें जिस भी सेंटर में आप पढ़ना चाह रहे हैं वो सेंटर सेलेक्ट कर लीजिए। सपोज जैसे मैंने जयपुर किया है, मैं जयपुर पे क्लिक करता हूँ तो ये allen जयपुर का इस तरह से एक पेज खुल जाता है, Jaipur dot allen dot A C dot in. यहाँ पर आपने क्या करना है, ये जो अप्लाई ऑनलाइन दिख रहा है, इस अप्लाई ऑनलाइन पे क्लिक करना है। इस अप्लाई ऑनलाइन पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको दिखेगा apply for online session 23-24, ठीक है, और एक नीचे आ रहा है अप्लाई फॉर सेशन 22-23। ये सेशन अब खत्म हो चुका है, तो ये 22-23 वाले सेशन का आपको कुछ नहीं करना है, आपने इसके ऊपर क्लिक करना है जो apply online for session 23-24। Common सी बात है, क्योंकि अब आप एडमिशन लोगे तो 23-24 सेशन में ही पढ़ोगे ना अब तो, ठीक है। तो इस पे जब आप क्लिक करते हैं तो यहाँ पे एक रजिस्ट्रेशन के लिए एक आपके पास फॉर्म ओपन हो जाता है, ये ऐसे स्टूडेंट रजिस्ट्रेशन पोर्टल। यहाँ पे आपने रजिस्ट्रेशन करना है to fill online application form, register session 23-24, email ID, password, password आपका मोबाइल नंबर, किस allen स्टडी सेंटर में आप पढ़ना चाहते हैं वो यहाँ पे डालना है। ठीक है, एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन है, how do you come to know about allen, वो लिख देना ऑप्शन में। ठीक है, enter captcha code, captcha code enter करो, I agree, I agree, submit कर दो। सबमिट करने से क्या होगा, उसके बाद आपसे कुछ कुछ इन्फॉर्मेशन मांगेगा। मैंने ऑलरेडी क्योंकि फॉर्म भरा हुआ है तो मैं आपको थोड़ी सी हेल्प कर देता हूँ दिखाने में। ठीक है, जब आप सबमिट करोगे इस तरह का फॉर्म खुल जाएगा। वहाँ पे आपसे चार चीज़ें मांगेगा, course detail, personal details, contact details, preview, final submit. ठीक है, तो कोर्स डिटेल मैं बता देता हूँ। सपोज जैसे मैंने यहाँ पे सेलेक्ट किया है class 9 to 10, classroom centre city, आप कोई भी ले सकते हैं, इतना सारा यहाँ पे ये देखिए ये सब दिखा हुआ है, अहमदाबाद, बेंगलुरु, जहाँ जहाँ allen के सेंटर है वो सब इसमें लिखा हुआ है, आपका जो मर्जी पड़े सेलेक्ट कर लीजिए। मैंने जैसे यहाँ पे जयपुर सेलेक्ट किया हुआ है। ठीक है, उसके बाद स्ट्रीम पूछ रहा है, क्योंकि मैं ऑलरेडी 9 टू 10 डाल चुका हूँ। आपने कौन सी क्लास डालनी है ये इंपॉर्टेंट है। सपोज आप अभी 9th में हैं और नेक्स्ट ईयर 10th में आएंगे, नेक्स्ट ईयर मीन्स अप्रैल में, तो आपने 9 टू 10 डालनी है। सपोज आप अभी 10th में हैं, नेक्स्ट ईयर आपने 11th में आना है, तो फिर आप कौन सी डालेंगे क्लास इसमें, फिर आप डालेंगे, मैं ये भी दिखा देता हूँ किस किस क्लासेस के लिए ये है, तो फिर आप उसमें डालेंगे क्लास 10 टू 11। और अगर आप देखेंगे तो मुझे बड़ा फनी लगा, एच के जी से स्टार्ट कर रहे हैं, मतलब हायर के जी का बच्चा allen में पढ़ के क्या करेगा, बट एनीवे ठीक है, coaching is a business also.
फर्स्ट सेकंड थर्ड ये वो, तो आप इसमें देखें तो मैक्सिमम जो है इलेवेंथ पास, यानी कि अगर आप ड्रॉप आउट भी हैं तो भी आप ये asat का एग्जाम दे सकते हैं। इलेवन से ट्वेल्थ वाला भी दे सकता है, टेंथ से इलेवन वाला भी दे सकता है। तो मैंने नाइन टू टेन डाला, जयपुर हो गया, प्री नर्चर हो गया। एडमिशन मोड, एडमिशन मोड में देखिए तीन चीज़ें दिखा रहा है, through ASAT, through direct admission. Direct admission आप लेंगे तो कोई भी आपको स्कॉलरशिप नहीं मिलेगी। Through talent X qualified, talent X आपने ये वाला ऑप्शन नहीं भरना है, अदरवाइज टैलेंट एक्स वाली स्कॉलरशिप एप्लीकेबल हो जाएगी। तो आपने क्या भरना है, थ्रू asat. थ्रू asat भरेंगे। asat की जो फीस है वो पाँच सौ रुपये है ऑनलाइन एप्लीकेशन के लिए। अब इसमें ये इंपॉर्टेंट है, ये जो यहाँ पे लिखा हुआ है कोर्स फी, जो आप जिस भी कोर्स में एडमिशन लेना चाहते हैं उसकी फीस आपने asat का रिजल्ट आने के बाद भरनी है, तब आपको इस asat की स्कॉलरशिप एप्लीकेबल होगी। ऐसे नहीं कि आप बोलो मेरा asat तो चौदह दिसंबर को है और मैं अभी जाके ना फीस भर आता हूँ, ठीक है, बाद में मुझे स्कॉलरशिप मिल जाएगी, तो ऐसा बिल्कुल मत करना, वेट कर लेना। अगर आप asat के थ्रू जाना चाह रहे हैं तो वेट करना asat का रिजल्ट आने का। यहाँ पे इन्होंने क्लियरली बोला है, in case if course fees deposited before appearing in ASAT, the result of ASAT will not be consider under any circumstances and allen will mean it. आपको इस स्कॉलरशिप नहीं देगा। तो आपने फीस तभी भरनी है जब आप asat का आपका रिजल्ट आ जाए, फिर आप देख लो कि आपको टैलेंट एक्स में अच्छी स्कॉलरशिप मिल रही है कि asat में स्कॉलरशिप अच्छी मिल रही है, उस हिसाब से आप उसमें अपनी फीस भर दो, ठीक है। उसके बाद जेंडर में आ गया आपका, उसके बाद ये लैंग्वेज तो एक ही आ रही थी इसमें, इंग्लिश। कोर्स ध्यान से देखो, अब जैसे मैं नाइन टू टेंथ का बता रहा हूँ तो हमने क्योंकि एडवांस कोर्स में लेना है, ठीक है, तो हमने इसमें क्लास टेंथ फेज वन दिखा रहा है जो कि अप्रैल से शुरू होगा। एक दिखा रहा है class tenth phase one A means phase one advance जो कि दिसंबर से शुरू हो जाएगा, और तीसरा इसमें दिखा रहा है talent X tenth phase one. Talent X pro जो होता है वो क्या होता है, जो स्कूल के साथ में इनका टाई अप रहता है, विद इन स्कूल जो प्रोग्राम रहते हैं ये वो होता है। तो हमने चूज किया हुआ है talent X sorry class ten phase one advance, क्योंकि हमें एडवांस बैच में एडमिशन लेना है, ठीक है। क्लासरूम सेंटर, आप जो भी आप सेंटर चूज करना चाह रहे हैं वो आप सेंटर चूज करें। जैसे हमें यहाँ ऑप्शन आ रहे थे, हमें जो सूटेबल लगा वो हमने भर दिया। आपकी सिटी के हिसाब से आपको जो सूटेबल सेंटर लग रहा हो वो आप भरें। फिर ये आपको अपने आप जो है डेट दिखा देगा, टेस्ट की डेट दिखा देगा, किस डेट को आपका टेस्ट है। ये क्लासरूम सेंटर है, ये टेस्ट सेंटर है। टेस्ट सेंटर का मतलब कि asat का टेस्ट आप कहाँ देंगे। अब जैसे ये हमको आ रहा है, ये आप कहीं भी दे सकते हो, मतलब टेस्ट इसे देख के तो ये लग रहा है कि आप टेस्ट कहीं भी दे दो और एग्जाम जो है एग्जाम कहीं भी दे दो, सारा कुछ दिखा रहा है, ठीक है। तो ये आप यहाँ पे आराम से भरिए। उसके बाद इसको सेव एंड नेक्स्ट करा। पर्सनल डिटेल ऑफ कोर्स मैं नहीं वो वाला ऑप्शन आपको दिखाऊंगा, पर्सनल डिटेल वाला, ठीक है, फॉर ऑब्वियस रीजंस। उसके बाद कॉन्टैक्ट डिटेल मांगेगा, preview and final submit, submit कर दीजिए। उसके बाद अपनी फाइव हंड्रेड रुपीज़ फीस डिपॉजिट कर दीजिए और अच्छे से तैयारी कीजिए, asat का एग्ज़ाम दीजिए जिसमें आपको बेटर स्कॉलरशिप मिले आ, अपना asat में या टैलेंट एक्स में, उसके हिसाब से एडमिशन ले लीजिए। इस वीडियो में इतना ही, ऑल the best.